हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो अलव फ्यू इन माई चनल जिसका नाव है मिस्ट एजूकेशन और जहां पर हम लोग तयारी कर रहे हैं यूपी जी इसी लेक्चर फिसिक्स की और काफी टापिक हम लोगों ने डिसकस कर लिया है हम लोगों ने फिलाल अभी लेक्टिस्टी पोर् और उसके वीडियो आपको मिल जाएंगे नीचे के लिंक दिये लिंक पर और फिर आप उस पर जो टेस्ट हुए हैं उसको टेस्ट पेपर भी जाके हमारे टेलिग्राम ग्रूप से डाउनलोड कर सकते हैं और उस टेस्ट को ट्राइब करेंगे तो आपको अच्छा फील सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत ही क्वालिटी फील होगी हमारे चैनल में इसलिए आप से रिक्वेस्ट है कि आप पहले की वीडियो को भी देखें तो चलिए आज का टॉपिक का सुरुवात करते हैं आज का टॉपिक है फैराडेस लाओ जैसा की सेलेबस में दि फिलाल बड़े कम सब्दों में बात करते हुए चलते हैं हम लोग मैगनेटिक फील्ड यानि चुम्बकी छेत्र तो चली यह होता क्या इसके बारे में हम लोग समझते हैं तो दूस्तों इस टॉपिक को सुरूब करने से पहले थोड़ी सी बात हम पीछे के करना चाहेंगे तो सबसे पहले और यह दीखा कि करिंट गणा मैगनेटिक होता है जब बड लक्सasiol होगा तो जो जीरो हो गया आपके मैपनेटिक से विक्षेप यह जिएरो हो génér마क 쿠 को एक यह मैगनेटिक में क्या होता है हमें कि रहा है कि यह को स्टॉप कर दिया यह mission कटर में करेंड को रोक दिया तो दिफ्लेक्शन जीरो हो गया इससे रही होता है कि माइघनेटिक शिर्ल्ड का रहिट होता है यह और स्टेट ने फाइंड किया इसके कुछ दिनों बाद मतलब बहुत यह उन्हों ने देखा उसके बाद उन्हें रॉयल सोसाइटी ऑफ साइंसिस को रिपोर्ट किया कि मैंने ऐसा कुछ किया है उसके हफते दो हफते या तीन हफते बाद एंपियर्स बड़े एक साइंटिस्ट होए आपने विपह नाम सुना होगा जिनके वाइस और के लग्लध करिंट जो पार्ट फिजिक्स में ऑन जो नया पार्ट आया उसको इसको माजनिजमधिसम का नाम दिया यह फिर वहीं Ampere ने इसका नाम Electrodynamics दिया आपने एपने Graduation Classes में इसको पड़ी होगी तो Electromagnetism नाम और Estate ने दिया और Electrodynamics का नाम उन्होंने Ampere ने दिया बाद में इस पर और लोगों ने काम किया फिर Successfully BioShavert ने एक law दिया जिससे हम लोगों ने यह Find किया कि Magnetic field की क्या value होगी अगर कोई current carrier आपके पास conductor है यानि किसी वायर या किसी लूप या किसी सिस्टम में current flow कर रहा है तो वो क्या magnetic field produce करेगा उसकी क्या value होगी और किन-किन बातों है आपका classical electrodynamics है तो यह कुछ प्रमुक्त नाम रहें जिनसे आप इनका नाम लिया यहां पर जिसमें टेसला बहुत ही ट्रवेंडस साइंटिस्ट थे जिनका experiment हमेशा से भयावा था इस बज़े से उनका बहुत ज़्यादा नाम हमें देखने को नहीं मिलता लेकिन वह मतलब उनके experiments जो थे वह बहुत ही तरीके से intelligent experiment हुआ करते थे तो इस बज़े से वह लेकिन उसका जो impact होता था किसी भी experiment या किसी भी साइंट रूल का या किसी भी साइंटिफिक कोज का एक merit होता है दोनों होता है मोबाइल का हमारे जीवन में इस्तेमाल अच्छा भी है वैसे ही टेसला की रूल्स का जो मेरिट था वह कोहीं ज्यादा था और जब टेसला का दौर था तो वर्ल्ड वार का टाइम हुआ करता था यानि सेकंड वल्ड वार या फर्स्ट वल्ड वार के टाइम का टेसला थे तो उनके एक्सपेरिमेंट का कहीं दुर्पयोग नहीं किया और हमारे आज की जो साइंटिस्स में नाम जो है वह बहुत कम मतलब कम इंपॉर्टेंस के साथ लिया जाता है लेकिन आप व्याद रखें बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट है और अच्छा उन्होंने काम किया हुआ है जहां तक आप जान सकते हैं कि जो टेलिफोन का आज मोबाइल फोन का तो हमारा कम्मिनिकेशन सिस्टम बिल्डफ हो सकता है तो वी आरे थैंकपूल टो हमें नहीं कुछ नहीं किया है हमारा इस इन सम्मुद्धों में नहीं इंट्रेस्ट है हमें जानना है कि किस तरीके से सब्सक्राइब और मैंने क्या नाम रखा मैंने बिदिए अगर आप देखें तो मैंने ने पहले भी विडियो्व किया हुआ है और एंपियर लौ उसमें मैंने इन सब बातों में नहीं किया बात किया मैंने डायरेक्ट क्या किया मैंने लेकिन चुक्ष लॉप पढ़ना है तब ही आपको समझ में आएगा तो मैंने क्या गया वह इस तरीके से फाइंड किया गया कि एक रीजन में इसमें क्या किया गया कोई भी चार्ज इससे यहां बूब कर आया गया तो जो चार्ज पर फोर्स लगा उसके को डिफाइन किया गया यह आप याद रखेगा और उसका जो एक्स्प्रेशन था वह था एक्ष एक्वल टुक्यू वी साइन थीटा तो यहां से वी इसमें किया गया से अध्यक उनार इन्सर को भी कितना हो गया हमारा 1 हो गया है तो यहां से यह आया f upon qb ठीक है यानि अगर आप क्या करें एक तो बहुत सिंपल सा definition आप यह पढ़ेंगे कि किसी current carrying system या किसी magnet के चारों तरफ वो reason जो क्या करें किसी वो reason जो किसी दूसरे चार सिस्टम या दूसरे magnet को क्या करें अफेक्ट करें या स्मॉल मैटेरियल कंड़क्टर को क्या करें अफेक्ट करें उसे magnetic field बोलते हैं तो बेसिक लेवल की definition रही उसे भी आप चाहें लिख सकते हैं दूसरा आप इससे भी लिख सकते हैं और वह मैंने अभी लिखा कि दोनों को मैं लिखूंगा बारी बारी से पहले हम लोग जो क्लास 12 स्टेंडर्ड में पढ़ते हैं उसको देखेंगे फिर इस से करने की कोशिश करेंगे तो डेफिनिशन क्या बन सकती है इस दर स्पेस अराउंड अ मैगनेट कॉमा या स्लेस अत्वा जो कह सकते हैं करेंट कैरिंग सिस्टम इन विच अनादर या इन विच अबार्ट इस फोर्स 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 आफ अट्रेक्शन हो सकता है इसे शॉर्ट फोर्म में हम लोग कह सकते हैं इंटरेक्शन यानि किसी चुम्बक किसी चुम्बक अथवा धारा वाही चालक के चारो और के चारो और का वह छेत्र जिसमें वह दूसरे चुम्बक कौमा चालक अथवा धात उपर बल लगाता है तो यह मैंगनेटिक फिल्ड की बेसिक डेफिनिशन रही ठीक है अब इसको क्वालिटे यह तो क्वालिटी डेफिनिशन है कॉन्टिटिव डैट मेंस हाव मच मैंगनेटिक फिल्ड विल बी एनिवर वह कैसे फाइंड करेंगे वह हम लोग अभी जो आपको बताए से एफ इक्वल टू इसको दूसरा आप करिएगा क्यू भी साइन थीटा से या आप क्या कर लिजिए इसको भी लिख लिए तो भी क्या हो जाएगा एफ अपॉन क्यू भी जहां पर हमने थीटा को क्या कर लिया है 90 ले लिया है और अच्छे से इसको डिफाइन कैसे किया गया माना गया कि जो चार्ज की वैल्यू है वह यूनिट चार्ज है और जो विलॉसिटी है वह चार्ज की वह माल लिये गए वन मीटर पर सेकेंड यानि किसी रीजन में कुलम चार्ज को वन मीटर पर सेकेंड से मूब करा रहा हैं मैगनेटिक फिल्ड के परपेंडिकुलर ली तो आप देखिए क्या हो जाएगा यह एक्सप्रेशन आपका हो जाएगा बीजी कुल टू एफ यानि तब अगर आपके चार्ज को जितना क्या होगा फोर्स फील हो एक मीटर पर सेकेंड से मूब करा जाए तो जो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा हमारा चार्ज वो मैगनेटिक फिल्ड की वैल्यू होगी या वो मैगनेटिक फिल्ड वहां पर प्रेजेंट करेगा तो यह इसकी डेफिनीशन बनेगी इसलिए हम इसको यहां से अटा रहें औ है इस आथने मिट्ट की रोसा इस नान दो टने रिघ्ट ओंद इन अब यह इंटेगें की बाकनेटिक फिल्ड इंट वहाए मुशने की मुपि इन अ मैघ्नेटिक फिल्ड विड विध यॉन capability ए ंर्युनेट वीर्ट वीन एटेट वीलासेटी प्रियुने ट्यूने in the direction in the direction perpendicular to the field then then the force experienced by the charge will give the value of magnetic field magnetic field की value देगा इसे जिसे आप हिंदी में विडेफिनीशन लिख सकते हैं यदि एक एक आंक आवेज अगल कि एक आवेज्ट कि एक आंक वेलोसिती एक आंक वेज से किसी चुमबकी चेत्र में कि लंबवगत कि छेत्र की लंबवगत तो कि छेत्र में फोड़केर लंबवर्च ऐसे ज्यादा अछा है आइथ दर कर द्रीज ABS तो आवेश पर लगने वाला बल चुम्बकी छेत्र के मान को दर्साता है या बताता है कि प्रेश केंग्लिस डेफिनिशं रही सब्सक्राइस के लोग हमें से थ данि कि आंता है तो उपनी भासा में भी आप लिख सकते हैं जैसे भी आपको समझ में सब्सक्राइब तो यह बाते रही magnetic field की, ठीक है, definition की, इसे हम लोग B से represent करते हैं, as usual, जैसा कि आपने class 12 से शुरू किया होगा, पहली बार पहली बार तो आपने class 10 में देखा होगा, फिर उसके बाद आपने class 12 में भी पढ़ा, तो इसके बारे में इसे it is represented by B, यानि इसे B से प्रदस्थित करते हैं, दूसरा it is a vector quantity, तीसरा इसके direction की बात करेंगे, sorry dimension की, यानि वी मा की, तो कैसे निकालेगे, आपने देखा कि B is equal to क्या था, F upon QV, इसी से magnetic field define किया गया, तो dimension BC से आएगा, आपका इसकी पहले unit लिख लेते हैं, अच्छा, तो बेटर ही होगा पहले unit लिख लेते हैं, तो यह newton होगा, force का unit newton, charge की unit column, और velocity की होगी meter per second, ठीक है, तो आप column के साथ second ले लिजे, यानि जो time है, उख column के साथ लिजे, तो column second meter हो जाएगा, यानि newton और column upon second, यानि I is equal to QVT क्या होता है, कुलाम upon second, तो धारा होगा, यानि current होगा, तो इसे ampere और meter लिख सकते, तो इसकी unit क्या हो सकती है, एक unit आपकी होई newton per ampere meter, ठीक है, जिसे हम लोग Tesla भी कह पढ़ेते हैं, या आगे हम लोग जब magnetic flux पढ़ेंगे, तो आपको जानके और भी clear पता लगेगा, कि इसका एक unit और होता है, वेवर पर meter square, बट यसाई unit की बात की जाए, तो यसाई unit Tesla होती है, और mks में इसे जब convert करते हैं, यानि हम इसके और basic unit में जाते हैं, तो newton per ampere meter ह होता है, और इसकी एक unit वेवर पर meter square, यह तीनों same value है, यानि आप अगर किसी charge system या किसी charge को magnetic field में क्या किये, move कराएं, और आपको magnetic field एक टेसला मिला, तो चाहे आप उसे 1 newton per ampere meter कह सकते हो, या वन वेवर पर meter square भी कह सकते हो, तो यह आपकी magnetic field की, साई unit की बात हो गई, mks क आप cgs की बात करें, तो cgs unit इसकी होती है, गॉस, और one tesla is equal to होता है, 10 to the power 4 गॉस, तो यह कुछ बाते unit से related हो गई, और भी unit है इसकी, लेकिन जब हम लोग magnetic flux में पहुचेंगे, तो अब हम आपको बताएंगे कि यह क्या कहा जाता है, इसकी unit और इसकी क्या-क्या values होती है, तो फिलाल अब हम लोग dimension पर चलते हैं, dimension की बात शुरू किये थे हम लोग, तो यानि बीमा की, आप यहां से देखे, बी का dimension क्या होगा, force आपके पास है, mlt-2, charge क्या-क्या होता है, charge की dimension होती है, 80, क्योंकि charge आपकी fundamental quantity नहीं है, आपकी साथ जो SI unit दिये गए हैं, उसमें charge क कोई place नहीं है, और dimension formula में हम लोग क्या करते हैं, जब भी dimension formula लिखना होता है, तो जो भी quantity दी गई है, उसको हम पहले उसके fundamental quantities में break करते हैं, और fundamental quantities में जो आपको value, मतलब sign assigned है, जैसे length के लिए L assigned है, mass के लिए M assigned है, temperature के लिए T दिया गया है, तो यह सारी values को हम represent कर देते हैं with their respective powers, powers के साथ represent करते हैं, यही आप dimensional formula हो जाता है, that is why charge हमारा क्या है, आप देख सकते हैं कि कोई भी charge का यहाँ पे 7 unit में, उसमें कोई जगह नहीं है, तो charge को निकालने के लिए हमें इस equation का help लेना पड़ेगा, तो I into T is equal to Q, तो I का dimension A होता है, T का T, तो इसका dimension A T, तो MLT minus 2 A T, और आपका जो distance है, उसका column की जगह हम लोग क्या लिख लेंगे, A T, फिर आपका meter per second है, तो MLT minus 2, sorry, आपकी velocity है, तो LT minus 1 होगा, या इससे लिख सकते हैं, तो यह इससे cancel हो जाएगा, T power यहाँ पर 1 सपोस किया जाएगा, यहाँ पर माइनस 1, तो लोनों cancel हो जाएगे, यह LL से cancel हो जाएगा, A को उपर आप ले जाएगे, तो B A minus T minus 2, यह क्या हो जाएगा, B का dimension हो जाएगा, तो यह magnetic field का आपका क्या हो गया, dimension हो गया, M A minus 1 T minus 2, इसको आप अच्छे से copy में लिखेगा, एक्जाम में पूछा जा सकता है, specially आपके pre-exam में, अब B को, यानि magnetic field vector को दो-तीन नाम से जाना जाता है, एक आपका इसका नाम है, magnetic induction vector, दूसरा इसको बोलते है, magnetic flux density, तो यह दो नाम है इसके, जो आपको ज़्यादा तो यूजवली देखने मिलता है, वो magnetic field मिलता है, बट आप इन दोनों नाम को भी जानते रही है, अगर आप से exam में पूछता है, तो आप ऐसा मतलब आपको नया ना लगे कि यह है क्या, इसलिए इसको नोट किये रही है, लोग जो हो है, उसको देखते है, magnetic flux, यानी चुमबकी फ्लक्स, यह क्या होता है, अगर आप देखें कि किसी रिजन में magnetic field है, है जान लिएक हम सब्सक्राइ distributing जो मैंगनेटिक क्या होता है मैंगनेटिक फील्लाइन के फॉरण में चलती है अगर आप मैंने डिकलिट्र को रिप्र्रेजेंट करना चाहते हो तो क्या करते हैं मैं अगर आप देखे हैं से कितना पास हो है कि समझेगा यानि कहीं पर मैगनेटिक फिल्ड लाइन से और आप उसे किसी यूनिट एरिया या किसी सर्फिस एरिया से देख रहे हैं कि यह कितना पास हो रहा है उसी को हम क्या बोलेंगे मैगनेटिक फ्लक्स बोलेंगे इसको कुछ इस तरीके से समझा जा सकता है कि मालीजे हमारे पास एक पाईप है जिसमें से पानी निकल रहा है अब पानी इसमें से निकल रहा है तो यह समझे यह पानी के फोर्स लाइन से तो इस यूनिट एरिया से या इस पाईप के क्रॉस स कितना number of flux lines या number of lines पास पास हो रहा है या number of force lines पास हो रहा है उसी को हम लोग flux बोलते हैं अगर यह force lines मैंगेटिक फिल्ड की है तो आपका क्या क्या हुजाएगा magnetic flux हो जाएगा अगर यहीं आपको force aliens किस है कलई लेक्टरिक फिल्ड की हैं तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स हो जाएगा तो जब भी आपको फ्लक्स की बात की जाएगी तो आप याद रखिएगा फो नमबर ऑफ फोर्स लाइन्स पासरिंग थू दर यूनिट एरिया विचिस पर्पेंडिकुलर टू अगिवेडे फिल्ड मतलब जो भी आपको फिल्ल दिया जा है उस फिल्ड में आप क्या करें एक पर्पेंडिकुलर ओंदिकुलर एरिया से जितने भी नमबर ऑफ खिएं लाइन वो बताएंगे फ्लक्स ऐलेक्ट्रिक फिल लाइन से ट्लेक्ट्रिक फ्लक्स और मैगनेटिक फ्लक्स बताएगा तो चलिए इसके बहुत ज्यादा बात हम लोग detail में करते हुए जितना sufficient है उतना ही करेंगे देन लिखेंगे the number of the number of magnetic force lines force lines passing through passing through the area which is perpendicular to the field is called is called magnetic flux यानि किसी लंबवत सता से गुजरने वाले चुम्बकी बल्रेखाओं की संख्या को चुम्बकी flux कहते हैं इसे पाई से रिप्रेजेंट किया जाता है अब यहां पर concept यूज होता है अगर आपको दिक्कत है तो आप जाके वहां की वीडियो को अगर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा फिर भी एरिया विक्तर क्या होता एक छोटे से फार्म में बताते हैं कि अगर आप मालीजे हमारे पास कोई surface area है अगर इसका हमें एरिया विक्तर लेना होगा तो एक एरिया विक्तर हम इसके रिप्रेसेंट करेगा एरिया विक्तर अगर चोटा एरिया ले रहे हैं तो यह चोटा एरिया आपका एंड़ी यह हो जाएगा चोटा एरिया विक्तर तो मागनेटिक फ्लक्स कैसे फाइंड किया जाता है मागनेटिक फ्लक्स आपका डिफाइन होता है पहले तो स्मॉल रि इस इक्वल टू वी डॉट डियस डियस क्या है आपका एरिया वेक्टर भी यहां रेप्रेजेंट कर रहा है कि यह क्या है मारा मैगनेटिक फिल्ड का फ्लक्स है अब कीजिया क्या स्मॉल लिखेंगे और किसी बड़े रीजन से पास कर रहा हो तो क्या कर लेंगे डिफाइब का इंटीग्रेशन लेंगे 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 कुछ इस तरीके से तो यह किसी पूरे शेप कोई बड़ा सा एरिया है उससे पास होने वाला यह मैगनेटिक फ्लक् र मतलब इसका डरट करेंगे तो भीडर्ट लिन आदेव मरल मदjust always कोम सद्सक्राइब गांजण चीटा क्या होगा करेंगी अंब एह लिए सिदो क्या होने मैंने टिक फिल्द एंड एरिया वेक्टर आर्डिया वेक्टर मैंड़निक फीडों माई इनकलती हैं जो साउध पूलमेंट्स के स्टेंध को दिखाने के लिए कॉंसेप्ट यूजाता है मीहने इननका सिर्फ कॉंसेफ्ट ऑटाphony एक्ट्चस नहीं कड़ती magnetic flux आपकी physical quantity है real quantity है और यह स्केलर quantity है याद रखिएगा कि magnetic field lines जो होती है वह imaginary quantity है इसे हम क्या करते हैं conceptually concept magnetic force या magnetic field को explain करने के लिए magnetic field lines का concept लेते हैं कि यह magnetic field lines north pole से south pole में जाती है फिर उसके बाद magnetic flux की बात करते हैं चुकि magnetic flux भी क्या number of force lines passing per unit area अगर यह किसी area से magnetic field lines पास हो रहे हैं तो यह कैसे क्या यह imaginary होगा कि real होगा तो यह बच्चे क्या होगा आप याद रखिएगा हमेशा कि यह क्या होगा real होगा तो ठीक है तो magnetic इसको लिख लीजेगा कि magnetic field lines are imaginary यानी चुमब की बल रेखा है कालपनिक होती हैं बट लेकिन magnetic flux is real physical quantity यानी एक वास्तविक बहुतिक रासी है ठीक है जिसकी unit क्या होती है इसकी unit होती है वेबर पहले तो इसकी unit क्या होती है वेबर होती है और दूसरी unit आप ऐसे चाहें तो लिख सकते हैं इसका दूसरा unit होता है cgs का होता है Maxwell तो cgs unit क्या होती है इसकी Maxwell होती है इस बात को आप याद रखेगा तो एक वेबर में कितना Maxwell होगा एक वेबर में आपका 10 to the power 8 Maxwell जिसे आप कभी-कभी MX form में देखेंगे अब यहां से देख सकते हैं जब हम लोग magnetic field की बात कर रहे थे है और magnetic flux की बात कर रहे थे तो five is equal to हमने लिखा बी ए अगर मैं simple form में लिखूं तो बी क्या हो जाएगा फाई अपॉन ए हो जाएगा है ना बी is equal to क्या हो जाएगा फाई अपॉन अबी क्या होगा magnetic flux हो गया ए क्या होगा एरिया तो इसका का मतलब है क्या कि magnetic flux पर unit area इसी वज़त से इसको क्या बोलते है magnetic flux density magnetic flux density कहने का जो इसका कारण है वो यहीं है और magnetic field की unit भी आई थी आपकी क्या वेबर पर मीटर स्क्वाइर तो यहीं से आपको में थे क्योंकि फाइक वेबर हो जाएगी एरिया क्या हो जाएगी मीटर स्क्वाइर तो वेबर पर मीटर स्क्वाइर होगी भी क्या यूनिट हाँ पर तो यह बात आई थिंक आप लोग को अच्छे से समझ में आई अब यहां पर एक दो बाते और हैं जिसको आप नोट करेंगे किसी रीजन में अगर मैगनेटिक फ्लक्स क्या हो रही है आ रही है इंकर कर रही है तो उसे हम लोग निगेटिव लेंगे इनवर्ट इनवर्ड मैगनेटिक फ्लक्स और वहीं आपका आउट वर्ड यानि बाहर जाने वाली जो मैगनेटिक फ्लक्स होगी वो होगी क्या पॉजिटिव होगी कि में है तो बिल बी पॉजिटिव यह बात आप आप अधर रखेंगे इसके भी आपको क्वेश्शन्स देखने को मिल जाएंगे अगर किसी रीजन में नेक्स बात अगर किसी रीजन में कि इनरीजन अ आपका बी-जीरो हो तो इस नेसेसरी डैटीट 5 भी क्या होगा जीरो होगा यह necessary है बड दूसरा यह कि अगर कहीं आपका फाय जीरो है यानि magnetic flux 0 है तो यह हमेशा it is not necessary यह जरूरी नहीं ढहाँ है याद रखेगा कि magnetic field भी क्या हो? 0 हो भी सकता है नहीं भी हो सकता कारण यह कि आपने कहा कि किसी reason में magnetic flux जो आएगी उसे हम लोग negative लेंगे और जो magnetic flux जाएगी वो positive लेंगे तो अगर आने और जाने वाली magnetic flux equal हो जाए जैसे किसी magnet की थूँ बात करें तो magnetic flux की total number जो होती है वो zero होती है आपने पढ़ा होगा gosh law of magnetic statics हम उसकी भी बात करेंगे फिलाल यहाँ पर आप याद रखेगा कि जब भी क्या होगा किसी रीजन में magnetic field zero होगा तो flux तो necessary zero होगा लेकिन अगर किसी reason में flux zero है तो जरूरी नहीं है कि magnetic field वहां पर 0 होगा इस बात का आप याद रखेंगे अब बात करते हैं वीमा की तो इसका डामेंशन जो होता है याद रखेगा चाहे मैंगेंटिक फ्लक्स की बात करें चाहे आपके इलेक्ट्रिक फ्लक्स की दोनों के डामेंशन क्या हो जाएंगे सेम हो जाएंगे ml2 t-2 a-1 तो खासकर सभी क्वांडिटी के डामेंशन आपको क्लियर होने चाहिए क्योंकि यह मन सकता है इससे बनते ही है अच्छे अच्छे एक्जाम में बनते हैं तो यहां पर तो बनेगा ही चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि कितने तरीके से हम मैगनेटिक फ्लक्स बैर can inanic इस चुंब की स्कोपं बढलने के अलग-अलग तरीक यह आपके मैगने तरीके से सबस्क्राइव पहला तो यह हम क्या करें कि किसी रिजन में मैगनेटिक फिल्ड जैसे हमने एक कोई एरिया ले लिया यहां पर जो मैगनेटिक फिल्ड चेंज हो रही है मैं अम Cape मैं बन लीए तो पहला हम लोग क्या कर सकते हैं कि योत फैलिन आपका पैला हो गया है दोसरा आप क्या यहां पर यहां पर जो हमने एरिया लिया है वह एरिया क्या हो टाइम के साथ चेंज हो यानि टाइम वैरिंग एरिया ले ले यहां तब उससे भी क्या होगा आपकी मैगनेटिक फिल्ड जो चेंज हो रही है मैगनेटिक फ्लक्स जो होगी उस एरिया से क्या होगी चेंज हो ज से एक magnetic field fixed हो आप उसमें क्या करिए एक लूप यहां से लीजिए एंटर कराइए और निकाल लीजिए बाहर तब ही क्या होगा इस लूप से magnetic flux क्या होगी चेंज होगी तो लूप है बाई इंटरिंग एंड लीविंग असर्कुलर लूप आप क्या कर सकते हैं magnetic flux change कर सकते हैं और भी है कि आप किसी क्या कर सकते हैं किसी लूप को magnetic field में क्या करिए टाइम के साथ वहरी करा चेंज मतलब मूब कराई यह रोटेटिंग है लूप है इन मागनेटिक है तो इतने तरीके से हम लोग magnetic flux को क्या कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं ठीक है तो यह magnetic flux करेंगे तो फिर हमारा क्या होगा यह में प्रोडूस होगा जिसे बताया तो यह हम अगली वीडियो में करेंगे तो यह कुछ बाते रहीं जो magnetic flux के से रिलेटर रहीं यह सिर्फ और सिर्फ फैराडेश लाग के बेसिक के लिए है अगर आपको यह बाते अगर नहीं समझ में आती तो साइध है कि आपको फैराडेश लाग समझने में दिक्कत होती तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे इसे बहुता है और किसी मेंगनेटिक फ्लक्स के चेंज होने पर किसी लूप में कितनी धारा या कितनी इमाप्रोडीस होगी यह सब भी चेक करेंगे और कुछ फ्वेस्टन्स भी हम लोग जरूर करेंगे फिर आपको मैं उस पर आधारित क्वेस्टन्स दूंगा जिसे को दिक्टत होती है तो आप मेरे से कंसर्ण भी कर सकते हैंि वाध भी चाहिए हमारे लिंख़ पर टेलीग्राम या इमयल कर सकते है मैं आल्स वीड़ है पाल्त करता हूं आप को यह वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ सेयर करें हमारे चैनल पर आपको विडियो मिलेगा साथ 1112 और आइटी जाई के वीडियो आप मिलने करें और जो भी आप कोई सजीशन से आप देना चाहें बहुत ही तहे दिल से आपका स्वागत है आप दे सकते हैं चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद